जे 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 गिर जाके नंदन जे जे मात शार दामाई जे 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 सिवी ओघड़ दानी जे बजरंग वली करू सहाई सुम्रन करू सिरी नारायान का मैं चरणों में ध्यानी लगाई सुनो सुनाते मात पिता हम पावन मैं कथा यहीं से आए मात बैशनों के से आई सिरकुता परबत बस गई मात्र तायोग में सिर्विशनू जी अबदपुरी में जन में आए राम नाम से मात पिता सब सारा जग परचय हो जाए सर्व सक्तियां हुई ये कठी अपना निर नहीं लिया बनाए सर्व सक्तियां हुई ये कठी उसी समय के कन्या जनमी दिप रूप करके प्रगताई पूछ रही कन्या सक्तिन से हाथ जोर और सीस नवाई क्यों उत्पन ने किया मुझे माता कारण इसका दियों बताई इस पर जवाब दिया सक्तियों ने कन्या सुन ले कान लगाई तुमको सब सक्तिन ने जनमो दिब्य रूप तुम्हेरा के हिलाई सादा धर्म की रक्छा करना यह तुम्हेरा करताब कहाई दच्छिड भारत में जाकर की रतना सागर के घर माई उनके घर में जनम लो कन्या तिरी भी सुनू का अंसे कहाई उनके घर में जनम लो कन्या उनके घर में जनम लो कन्या सिरी भी सुनू का अंसे कहाई रतना सागर की बेटी बने उनके घर में जनमी आए है अवितार लिया कन्या ने जिसका दिब बेरूप कहलाई भी सुनू अंसे इस कन्या का तिरको तरदीन हाना में धराय विशनु के अंस से पेदा हुई है जिसकी सूरत अजब सुहा वही बेशनो माता बन गई मैया गई जब जगत में छाय खोड़े समय में इस दिवी ने साई प्रसंसा है फेला आई रिसी मुनी आकर सित होते साद संत दर संको आई रिसी मुनी आकर सित होते तो एक दिन तिर कुटा तब करने को पिता से अज्या लई मगाई जा पहुची है सागर टट में अपनी आजन लई जमाई रामे नाम की भक्ती लग गई रामही में मन लिया रमाई लीन हुई सिरी रामे नाम में रामे बिना कुछ भी नहीं भाई करे पटिक छारा में दर से की रामे मिले कभ मुझे को आई कठन साद ना की तिर कुटने अपनी समाधी लई लगा यह तो है संचिपि कहानी अव्यांगे की कठा सुना जब रामणे सीता चुराके गढ़ लंका में गया लिवाई जब रामणे सीता चुराके की सो से करमित्र तरामा जब लंका और पहुचे जाए खो जते आए राम लच्छ मड़ पानर सैना संग कहाए नजर पड़ी सिरी राम चंद्र की और कन्या धिग पहुचे आए पूछ रहे सिरी राम प्रेम से तब तिर को तक नैन खोल जाए नैन खोल कर जेसे देखो खड़े सामने राम दिखाए पूछा फिर सिरी राम प्रभू ने सबका कारण देओ बताए नाम तुम्हारा क्या है देवी मात पिता तेरे को ने कहाँ इस परतर कोटा प्रभू से बोली अपना पर चै दिया बता इस परतर कोटा प्रभू से बोली इतनी बाते सुन कन्या की रामे अचंभाव में पाड़े जाए हसकर गोले है तिर कोटा से देवी सुन लो ध्यान लगाए मैंने एक पतनी हूने का सुन्दरी लिया संकल्प कराए मेरी साधी हुई सीता से वह मेरी अरधांगनिया अब इस जनम में है ये मुस्किल सत्य कहूं तुमको समझा तुम्हरे सपका फाल ये देवी तुमको निश्चय ही मिल जा एक दिन भेश बदल कर आओं मुझको जो पहचान तुझा आए सत्य कहूं है देवी तरकोटा तुमको लूंगा मैं अपना आए सत्य कहूं है देवी तरकोटा सत्य कहूं है देवी तरकोटा तुमको लूंगा मैं अपना यह मन मान गई तिरकोटा के पैठी प्रभु का ध्यान लगाए राम चले गए नजर से ओझल अब आंगे का हाल सुनाए लंका जीत लोट जब रामा उसी जगह पर पहुँचे आए आद आई तिरकोटा भक्तन की अपना कादू भेस बनाए जा पहुचे हैं अबद बिहारी खड़े सामने प्रभु जी आए देखे कि तिरकोटा हैरत खावे राम को फिर पहचाना नाए प्रगट हुए सिरी राम रूप धरे तिरकोटा गई रंज में छाए प्रगट हुए सिरी राम रूप धरे चरण बंद ना की है प्रभु की बड़े भाग फिर दर्शन पाए आसे रिवाद दियो रघुनंदने और तिरकोटा से कही सुनाए कल योग में कल की ओतार में तुम्हे से चरी लेओं बनाए उत्तर भारत में सुन देवी जो तिरकोट परवत कहलाए तीन सिखर आति सुन्दर वहां पर महा सक्तियों का पास कहाए मगने रहो देवी वहां रह कर गर्भ गुफा पर सिद्ध कहाए लंगोर बीर रहेंगे पहरी की रत तुम्हेरी सब जग गाए नामे बेशनों होई तुम्हारा प्रव पर अंतर ध्यान हो जाए नामे बेशनों होई तुम्हारा प्रव पर अंतर ध्यान हो जाए अब आंगे की सुनों हकीकते जो हम तुमको रहे सुनाए कट्रा से कुछ दूर ममया हनसाली एक गाउं कहाए सद्यों पुरानी बाते कहते मा की लीला कही न जाए हनसाली इस गाउं में जन में सिर्धर पंडेत नामे कहाए पर संतान नहीं सिर्धर की दुख बस इसका रहा सताए कन्याओं का पूचन करती किरिया रोज किलाई बनाए कर उपवास सांज जब होवे करे फला हर भोग लगाए कर उपवास सांज जब होवे तो सच्ची लगन लगी देवी से एक दिन माता गई हर साई देख भक्त की भक्ती मैया पेश्णो कन्या रूप बनाए कन्या पूजन की तैयारी सिरिधार ने फिर लई बनाए छोटी छोटी कन्या बेठी जो सिरिधार ने लई बोलाए उन कन्याओं में जग दंबा सामिल हुई भवानी माए नियम तस्रिधर बाबा काई सब कन्यों के चरण धोलाए फिर परसत है पुड़ी खीरिया और स्रधा से घर पहुचाए अब भोजन जब परशन आए सुन्दर कन्या नजर में आए अब भोजन जब परशन आए तो अब भोजन जब परशन आए सुन्दर कन्या नजर में आए चका चोंद भै सिरिधर बाबा इस कन्या को देखा नाए केहते सिरिधर यह कन्या तो मेरे गाओं की बेटी ना आए दाने दच्छणा लेकर सगली कन्या अपने घर को आए पर यह कन्या क्यों बेठी है भला मैं पूछू इट से जाए सिरिधर तो कुछ बोल न पाए कन्या बोल पड़ी मों सिकाए महसक्त जगदंबा मां का रूपे अनोखा आजब सोहाई कन्या ने सिरिधर से बोली एक काम से पहुची आए कन्या ने सिरिधर से बोली मां चोटी सी कन्या के हिती है बाबा सुन लो ध्यान लगाए आसपास की गाओं में जाकर जन जन दो संदेसा जाए कल दो पहर भंधारा होगा भक्त जनों को लिव बोलवाई इतना कहिकर कायब हो गई पेशनों मात भावानी माई चिंता में सिरिधर डूबे है मेरी बात समझ नहीं आए कोन थी यह छोटी सी कन्या मुझसे कह गई है समझाए जाग उठी हिरते में सक्ती कोन करिसमा देवी दिखाए परिसान थे फिर भी मन में परिसान थे फिर भी मन में परिसान थे फिर भी मन में सिरिधर को नहीं सान थी आए निकल पड़े हैं सिरिधर बाबा चग दंबा को धान लगाए आसपास के गाउं में जामे सबसे पंडित कहें सुनाए खोद आना कन्याओं को अपने अपने लाना संग लिवाए है भंडारा मेरी कुटिया में समय पे सब तुम पहुचो आए आगे चल दिये सिरिधर पंडित दूरे गाउं को कदम बढ़ाए उची समय गुरु गोरक मिल गए बहु तक जुंड साधु कायाए कि आपना में तभी सिरिधर ने बुरु गोरक कोशी सनवाई कि आपना में तभी सिरिधर ने कि आपना में तभी सिरिधर ने गुरु गोरक कोशी सनवाई आशर वाद दिया गोरक ने फिर बोले मन में मुसिकाई नाम पूछ रहे हैं सिरिधर से अपना पर चै देओ बताई इस पर ज्वाब दिया गोरक को सिरिधर दीना नाम बताई हंस साल एक गाउं है छोटा वह मेरा रहवास कहाई है बिसाल भंदारा घर में क्रपा करो सब पहुचो आए इस पर बोले गुरु गोरक जी प्रम हण सुन ले कान लगाए भेरोनाथ संग है मेरे चेला तीन साथ कहाई भेरोनाथ संग है मेरे देविराज जो इंद्र कहाँ में वो नहीं भोजन सके कराई सोच समझ कर बोलो ब्राम्भने नहीं तो बात बनेगी नाए इस पर जब दिया सिरिधर ने कन्या का दिया हाल सुनाए सोच के रह गए हैं गोरक जी मेरे बात समझ नाए कोन सी कन्या सिरिधर यें सी सब को भोजन देख कराई लेंगे उसकी जाई परिक्छा सच क्या जूट पता लग जाए गोरक बोले हैं सिरिधर से ब्राम्भन सुन ले कान लगाए हम्यामे कल ठीक समय पर तुम तैयारी लेओ बनाए हम्यामे कल ठीक समय पर हम्यामे कल ठीक समय पर तुम तैयारी लेओ बनाए जियान मंत्र स्रिधर बाबा अपनी कुटिया लोटायाए रात कटी मुस्किल से बेराने होत सवेरा चिंता चाई इतने बड़ भंदार एकाँ में कैसे लू सामान जुटायाए हाई गरीबी बेसाई छाई मुख से बोल निकलता नाए बेठी चिंता में पंडित जी आब कुछ युक्ती समझ नयाए दिवे रूप धर कन्या बन कर पैश्नो देवी गई प्रगटाय बोली कन्या है सिरिधर से बाबा काई रही घबिराय बोली कन्या है सिरिधर से बोली कन्या है सिरिधर से बाबा काई रही घबिराय इतना केके गाई व्योग गई बैश्नो मात भावानी मां इधर दो पहर होने चली अब नियोता बारे पहुँचे आए धीरे धीरे सिरिधर के घर भीड एकटी हो गई आए गुर्गो रख भी आने पधार हाँ चेला तीन सुसाठ कहाँ छोटी सी कुटिया सिरिधर की कितनी गेसे भीड समाए सोच रहे थे जितने आए कितना भोजन कहां से आए जिस पर कृपा हो माता की उसको आज कहां से आए जिस पर कृपा हो माता की मा पुत कर आए सिरिधर पंदे दोर जोगिन से कही सुनाए हात जोड कर बोले चलिये गुरवर बिलम करो अब नाए आंगे सिरिधर पीछे गो रख चेला घोसे कुटी में जाए कहते गो रख छोटी कुटिया जग है पुजने को है नाए वहां तुपादे वीकी हो गई सब कुटिया में गई समाए आसन मार बैठ गई गो रख सिरिधर चेला दिये बैठार सुरू हुआ है फिर भंदर कन्या भोजन पर सन्याए भैरों जोगन है संग बेठा मदरा मास बोरा मंगाए भैरों जोगन है संग बेठा इस पर जाबितिया कन्याने जोगी सुन लेकानी लगा यह परिसाद भंदार एक जो सब खा मैं वो तू खाए मदरा मास मिलेना तुझको इस पर भैरों गया गुसियाए बैशनों माटा के भंदारे को उसने दीना ठुकराए हटकर लीनी है भैरों ने बहताई जोर गया गुसियाए उसे तो लीनी रही परिक्छा पर भो भैद समझ ना पाए उटकर ध्यरों हात पकड़ने आंगे दीना कदम बढ़ाए पीछा कर कन्या का दोड़ा कन्या को वह पकर न पाए पीछा कर कन्या का दोड़ा तो पढ़ गई देवी फिर आंगे को जिसका रूप गया है लुभाई आंगे देवी पीछे भेरों पैरी पीछा छोड़े ना पवन रूप वह दिप्थिकन्या अपनी कला रही बतला दर्सनी दर्वाजा से होकर वाल गंगा को पहुँची जाए चरण पाद का आदी कुमारी होकर गोफा में घुस गई आए बड़ी भयानक गोफा वहां थी गर्वे जून वह गोफा कहाए लंगोर बीर का पहरा माने गोफा दौर पर दिया लगाए नो महीने तक गर्वे गोफा में जग दंबाने लिए बितार नो महीने तक गर्वे गोफा में नो महीने तक गर्वे गोफा में जग दंबाने लिए बितार खोजत यहां वहां को भेरों को कन्या उसको मिलती ना उसी गुफा में एक साधू था अटल तपसी जो कहलाए मात बेशनों ने दरसन दे उसका जीवन धन बना एक दिन भेरों से साधू की मुलाकाते सई हो जाए फिर समझाया है भेरों को वह कन्या साधा रणना आए आदी सकती जग दंबामा है क्यों तो पीछा छोड़े ना उनका लांगुर पहरी बैठा गुफा के भीतार जाना पाए उनका लांगुर पहरी बैठा उनका लांगुर पहरी बैठा गुफा के भीतार जाना पाए कठन लडाई की लांगुर ने भेरों घुसन गुफा में पाए देखिलकारी हसी भावानी विकट रूप मा का दिख लाए काट लई भेरों की गरदन माने चंडी रूप बनाए मारत काल भेरों के महों से मा का सब्द निकल ही जाए कहता तडफत तडफत मां से तुमको मैंने जाना ना भूल छमा कर दो मेरी माता और मैं कुछ भी मांगू ना आए मा का हे देदाया का सागर आखिर दाया गई है आए मा का हे देदाया का सागर तो प्रगट भाई मा बेश्र नो देवी और भेरा से कही सुना तुने मुझको मा कह करके मरत काल अब मुक्ती पाई कहती माता फिर भेरों से तेरे दर्सन जो ना पाई मनो काम ना रहे अधूरी कत कहूं यह जूट है नाए मेरे दर्सन कर नर नारी लोट के तेरे दरस को जाए मेरी पूजन के फिर पीछे तेरी भी पूजा की जाए हो उद्धार इसी में तेरा कितना कह गायव भाई मा दूध बाद भंडारा के जवे कन्या अंतर ध्यान हो जाए दूध बाद भंडारा के जवे दूध बाद भंडारा के जवे कन्या अंतर ध्यान हो जाए सिर धर कंडत सोच में पड़ गए भारी दुख में गए हैं चाय खाना पीना छोड़ दिया सब रात दिना कुछ नहीं सुहाए अर्थ रात तरी मात बेशनों पिर धर को फिर सपन दिखाए साख चात जगदंबे माने अपना रूप दिया दर्शाए करी बंद ना सिर चर नन की मैया मंद मंद मुशिकाए अपने परंभक्त को ले गई मात बेशनों संग लिवाए सपने में ही धाम मात ने तिरी धर को है दिये दिखाए सपने में ही धाम मात ने गद गद हो गई ब्याको लेक्या जगदंबे के दर्शन पार मात ने सिर धर बाबा को अतल बचन है दिया सुनाए तेरे चार पुत्र भी होंगे इसमें जूट जरा भी नाए करे पीडियों पीड़ी पूजा यह तुम्हरा अधिकार कहाए सुप और सान्ती रहेगी घर में चिंता किसी बात की नाए इतना कह कर गायब हो गई मात बैसनों जग की माई तिर पुत परवत पर मैया की उचे धर्म ध्वजा लेहरा आय कि आप रचार तभी सिर धरने भक्त रहे दर्शन को आय कि आप रचार तभी सिर धरने हाँ कर दो कर दो कर दो